लोगतांत्रिक विवस्था में सबसे बड़ा उसोय यानि की मतदान कल की तारीख में संपन्वने जा रहा है। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाओ की घुष्णा दो चरणों में होई थी जिसमें प्रतम चरण के मतदान पूरे हो चुके हैं। वहीं दूसरे चरण के मतदान की तारीख ग्यारा मई नियत की गई थी जो आपसे कुछी घंटे शेश है। आज हम आपके समच एक महतुपून आगड़े पर बात करने आये हैं। समझा आपने से कई लोग ऐसे हैं जो इस खबर को ना ही देखेंगे ना है इसको शेयर करेंगे। अलग कि यह आपके उपर है कि इसे आप शेयर करते हैं अतवा नहीं करते हैं लेकिन जो मुद्दे की बात है वो आज बहुत गंभीर बात है। बातों की सुरुआत करें उस से पहले आपको बता दें कि प्रत्रम क्रणन में लखनो के मतदान का प्रतिश्ट सरमशार करने वाला है और खास कर ऐसे लोगों के लिए जो चुनाओं में विकास जूँटते हैं चुनाओ के समय ऐसे प्रत्यासी को तलासते हैं जो उसकी जाती से सम्बंदित होता है लेकिन इन सब के बावजूद भी जिस चीज का दायरा सबसे कम रह जाता है वो रहता है मतदान के प्रतिशत का लखनओ के मतदान के प्रतिशत कहीं न कहीं चौकाने वाले आंक्रे थे ले चुनाव में नगरीय सामान निर्वाचन 2017 के परणाम गोशित हुए थे उसके आँकड़े ज्यादा। पर से ज्यादा चौकाने से अंकड़े हैं कि 44.207 ड्यूंब जिसे खिलगे। नोटा के 0.33 प्रत्षत लोग भी रहे, मात्र 37.09 प्रत्षत से जीत और हयात ते हो गई, निकर्तम प्रतिद्वंदी 21.14 प्रत्षत मत पाता है और इसी से यह फैसला हो जाता है। अब इसमें आपको सबसे चोकाने वाले आकड़े अगर बताते हैं, प्रत्यासियों को प्रत्षत कुल वैद मतों का मतदाता के साथ प्रत्षत, यह आकड़े काफी ज्यादा चोकाने वाले हैं, जिसमें 15.85 प्रत्षत विजेता घुशित हो जाता है, हरे रंग से जो यह आप के सामने डाइग्राम बना हुआ है, यह आप देख सकते हैं, और इसमें जो सबसे गंभीर और सबसे सरमसार होने वाली बात यह है, कि 57.3 प्रत्षत लोग ऐसे रहें, जो मतदान से उपस्तित रहें, यानि कि अपने जिम्मेदारी से भागते नजर हैं, जो इसमें वोट ड डालने वालों की संख्या, अगर बात करें, तो बहुत ही कम रही, यह आपके सामने वो कुछ ऐसे आख्रे थे, जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगे, कि आखिर इस चुनाओं में, जब हम बात करते हैं, जब हम प्रत्यासी की तलास करते हैं, हम बात करते हैं, मेदारी से भाग रहे हैं, और अपने आने वाली नसलों के लिए, आप एक खराब विवस्था पंड कर रहे हैं, क्योंकि अगर आपके घर में छोटा बच्चा है, जब भी भविस्व में बड़ा होगा, तो वो भी कहेगा, कि मेरे पिता जी, या मेरे माता जी, या मेरे भा ले नहीं जाते हैं, तो निस्चिती आप से बड़ा, आप से खराब समाज का कोई हिस्सा नहीं, क्योंकि आप लोगतांत्रिक विवस्था में जो चीज आपको निशुल्क मिल लई है, बात निशुल्क की आती है, तो सरकार जब आपको कुछ निशुल्क देती है, वो तो लाइन में लगकर आपको मताधिकार से आप सरकार बना सकते हैं, आप अपने नगर की सरकार बना सकते हैं, सरकार आप भीरा सकते हैं, वहाँ पर आप अपनी लोगतांत्रिक विवस्था का प्रियोग नहीं करते हैं, आप मतदान डालने नहीं जाते हैं, उसमें से भी कुछ जिम्मेदार विक्तियों की या जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वह आगे बढ़ें अपने साथ दस लोगों को और प्रेजित करें कि जाएं वो मतदान करें क्योंकि जब भी चुनाओ आता है जब किसी से पूछिए क्या मुद्दे होंगे क्या विकास होगा हर कोई विकास की बात करता है लेकिन जब चुनाओ सामने आता है तो जनता कहती है इसने विकास नहीं किया उस दल ने ये नहीं किया आप किसी प्रेज़ पर आरोग क्यों लगाते हैं आपको आरोग लगाने का कोई भी अधिकार नहीं है अगर आपके पास क्योंकि उनका यह तरीका कहीं न कहीं गैर जिम्मेदाराना है और भारत के लोग तांतरिक विवस्ता को कहीं न कहीं चोट पहुचाने वाला है अब हम चाहेंगे कि आप मेसेज जो लोग भी देख रहे हैं इस वीडियो को हम आपसे यही निवेदन करेंगे कि आने वाली तिथी पर जाईए मदान कीजिए अपने साथ अने लोगों को लेकर जाईए सरकार भी लगातार लोगों को प्रेडित करती है सेल्फी मांगती है तमाँ मीडिया चैनल भी इसके सेल्फी मांगते है पेस्बुक पे फोटो अप्लोड कीजिए, लोगों को प्रेदि कीजिए, टेक कीजिए बस कोशेस ये किजिए कि मतदान जादा से जादा कीजिए तक जोगि जितना जादा प्रस्षत मंदान होता है उतना स्वस्थ प्रत्यासी आपके सामने आता है और आप उससे अपने उन सभी कार्यों को करवा सकते हैं जिनके लिए आप मुद्दे पर जाकर बात करते हैं तो हमारा आप से फिर यही अन्रोध है कि आप कल जादा से जादा संख्या में मद्दान करें और इस बार बारा बंकी का ये रिकॉर्ड ऐसा बनाएं कि पूरे उत्तरपदेश में बारा बंकी जनपत की हनक कायम हो सके धन्यवाद